परमपरा को आगे बढ़ाने का संकल्प है हमारा क्योंकि आपकी उम्मीद पर टका है परिवार हमारा अमर भारती एक उम्मी जजबा बुलंद होसलों का जजबा भारत के निर्मार का उत्रपरदेश की राइवरेली जेल में कैदियों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा पिछले दो महीने के भीतर दो कैदियों की मौत हो चुकी है ऐसे में इस बार हत्या के आरोप में पिछले 6 महीने से जेल में बंद रिंकु सिंग नामक कैदी की मौत हो गई दरसल रिंकू को जब जेल में बंद किया गया था उस दोरान से ही उसको दिल की विमारी थी लिहाजा उसका उपचार लगतार अस्पताल में जारी था हालाकि मंगलवार शाम रिंकू की तवियत जेल में एका एक बिगड़ गई जिसके बाद उसे आनन फानन में जेल प्रशासन ने अस्पताल में भरती कराया जहां उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई मायोपैथी नामक बिमारी उसको थी और उसका इलाज केजी एमसी वह एम सराइबरेली के परामर्श के अनुसार कराया जा रहा था वह जेल अस्पताल में ही लगातार भरती था 28-27-12 से और आज उसको एका एक तवियत बिगड़ी जिला अस्पताल भेजा गया जिला अस्पत रिंकू की मौत के बाद जेल प्रिशासन ने भी आगे की कारवाई शुरू कर दी है